RRB ALP की जो फॉर्म आई है उसमें OBC EWS category से अगर आप बिलोंग करते हो या फिर SC ST से, तो उसमें जो है वो अभी आपको सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है। मीन्स जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो आपको सर्टिफिकेट नहीं देनी है। तो Notification जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकती है। ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे आप देखोगे कि Notification तो यहाँ पे आई हुई है। और अगर जो है वो आप इसकी जो इन्फॉर्मेशन Notification जो है वो PDF है, इसमें भी अगर आप आओगे तो यहाँ पे जो है वो कहीं भी मेंशन नहीं किया गया हुआ है कि आपको जो है वो सर्टिफिकेट अभी चाहिए। मीन्स आपको जब डीवी होगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तब जो है वो आपको अपना ओरिजिनल यहाँ पे दिखाना होगा। यहाँ पे आप देख लो कि लिखा हुआ लिखा हुआ है कि for availing reservation E W S S C S T and O B C N C L candidate should furnish valid certificates in original during DV यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो अभी जो है आपको कोई भी रिक्वायर्ड नहीं है सर्टिफिकेट की। और एक बात यहाँ पे और लिखी गई है कि देखो आप जो है वो अगर आपकी सर्टिफिकेट इंग्लिश या हिंदी में ही होनी चाहिए, अगर इसके अलावा किसी भी अदर लैंग्वेज में है तो आपको जो है वो अपना ट्रांसलेटेड करा लेना होगा इंग्लिश या हिंदी में। ओके, मेक श्योर, अदरवाइज जो है वो आपका एक्सेप्टेड नहीं होगा। तो अगर आप जो है वो साउथ से बिलोंग करते हो या नॉर्थ ईस्ट से, तो वहाँ पे अगर जो है वो रीजनल लैंग्वेज में आपका सर्टिफिकेट है तो आपको जो है वो इंग्लिश में बेटर होगा कि आप उसे ट्रांसलेट करा ले, तो क्या ताकि आपको जो है वो कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ओके, अब उन स्टूडेंट्स के लिए जो है वो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा कि आखिर सर्टिफिकेट कब का रिक्वायर्ड होगा जब वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मीन्स जब करवाने जाएंगे। तो देखो आप जो है वो एक तो अभी सर्टिफिकेट बनवा के रख लो, अगर आप मीन्स कोई भी परेशानी नहीं चाहते हो तो एक जो है वो सर्टिफिकेट जो है वो आप 2023 के अप्रैल से लेकर जो है वो 31 मार्च 2024 के बीच में बनवा लो। ओके, तो ये वाला केस वैलिड होता है। और अगर आप जो है वो एक अप्रैल के बाद बनवाना चाहते हो तो ये राइट कॉलम वाला जो है वो वैलिड होगा। तो आप देख लो कि आप अगर आपको लगता है कि आपको एकदम सीरियस हो कि आपका इसमें जॉब चाहिए ही चाहिए और अगर आपकी तैयारी भी अच्छी है तो आप जो है वो एक सर्टिफिकेट तो अभी बनवा लो। ओके, राइट जो है वो आप फॉर्म फिलअप करने से पहले, और जब जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तो उस समय अगर जो है वो स्टूडेंट्स का न्यू डॉक्यूमेंट मांगे हुए तो उस समय भी अगर आप बनवा लेना। ओके, लेकिन मेक श्योर कि अभी जो है वो फॉर्म फिलअप करने से पहले भी जो है वो अगर आप हो सकते हो सकता है तो आप जो है वो जितना जल्दी हो सके डॉक्यूमेंट बनवा लो। और आपका सर्टिफिकेट एक अप्रैल 2023 से पुराना नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जो सर्टिफिकेट आई है वो फाइनेंशियल ईयर 2022 से 23 के सॉरी ये जो फाइनेंशियल ईयर है जो 2023-24 के बीच में आई है, तो आपका जो सर्टिफिकेट भी है वो इस बीच में अगर बना हो, मीन्स 2023 के अप्रैल से लेकर 2024 के मार्च इसी के बीच में बना हो रहे, रहेगा तो आपको आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इवन अगर आप कोर्ट तक भी जाओगे, मीन्स आप केस भी करोगे तो भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जो है वो यूजुअली एग्जामिनेशन का ऐसा रहता है कि ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो मीन्स जो last date of form filling होती है उससे पहले जो है वो आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। तो ये तो ऐसा कुछ लिखा गया हुआ नहीं है, लेकिन अगर आप सेफ रहना चाहते हो ताकि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो तो आप जो है वो सर्टिफिकेट अभी बनवा सकते हो। और अगर आप उतना जल्दबाजी नहीं करना चाहते हो तो आप जो है वो बाद में भी सर्टिफिकेट बनवा लेना, after first April 2024, तो उस केस में देख लेना कि आपकी जो है वो सर्टिफिकेट पे ये सभी जो है वो वैलिड ईयर 2024-25 होना चाहिए और फाइनेंशियल ईयर 2023-24 होना चाहिए। ओके, सो ये जो है वो EWS के बारे में जानकारी हो गई। और अगर आप जो है वो OBC या फिर SC ST से भी बिलोंग करते हो तो SC ST में तो खैर डेट का वैसा कोई इशू नहीं होता है, बस फॉर्मेट मैच करना चाहिए, तो आप जो है वो देख लेना। और अगर आपको ये EWS बनवाने में या फिर OBC बनवाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मैं आपको, मैंने वीडियो बना दिया है, आप उसे भी देख लेना ताकि आपको जो है वो कोई भी क्वेरी होगी तो वो क्लियर हो जाएगी। ओके, और ये जो है वो ऑफिशियल PDF है, आप चाहे तो इसे रेफर कर लेना ताकि आपको जो है वो बाद में जब EWS की reservation के लिए आप क्लेम करो तो आपको कोई भी जो है वो प्रॉब्लम ना हो। और मेक श्योर कि जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो अपना कैटेगरी जो है वो EWS चूज़ करना। ओके, और यहाँ पे जो है वो अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो देखो यहाँ पे S C S T O B C इन सभी की जो है वो फॉर्मेट भी दी गई हुई है। जैसे यहाँ पे अगर इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखो एनेक्सर थ्री यहाँ पे लिखा गया हुआ है, तो यहाँ से आप जो है वो जाके डाउनलोड कर सकते हो। या फिर ये फॉर्मेट में नहीं भी रहेगा, मीन्स एकदम एग्जैक्टली यहाँ पे नीचे में एल पी ऐसा जरूरी नहीं है कि वो ही। ओके, मीन्स जो बेसिक फॉर्मेट है वो यहाँ से चालू होता है, गवर्नमेंट से लेकर जो है वो बेसिक फॉर्मेट आपका यहाँ तक है। ओके, तो ये जो मैंने हाईलाइट किया है ये सभी जो है वो आपका बेसिक फॉर्मेट है। ये ऊपर का एनेक्सर थ्री नहीं रहेगा तभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और नीचे का ये जो C E N one twenty twenty four A L P नहीं रहेगा तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो आई होप कि आपको जो है वो EWS certificate के रिगार्डिंग जो क्वेरी हो सकती है वो मैंने बता दी। और अगर आपको सर्टिफिकेट बनवाने में या फिर और भी कोई डाउट में से रिलेटेड क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। And thanks for watching the video and have a good day.